लालू जी से आशीर्वाद लिए हैं कि 2024 का चुनाव उखाड़ फेंकना है।
आप लोग जी। जी। नरेंद्र Modi को।
24 24 के चुनाव में इनको 40 सीट पर हराने का लक्ष्य निर्धारित करना है। बस 303 है और 40 सीट पर जहां हरवाए हम लोग और 40 सीट पर हार इनकी होगी बंगाल, बिहार और झारखंड, इसी तीन राज्य से।
जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी को बिहार की सत्ता से बेदखल करने के बाद जनता दल यूनाइटेड और उसके नेता नीतीश कुमार ने अब प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को 2024 में देश की सत्ता से बेदखल करने का मिशन तय किया है। नीतीश कुमार के इस मिशन पर आगे बढ़ते हुए उनकी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अब बीजेपी का होम्योपैथिक इलाज करने में जुट गए हैं। ललन सिंह ने इसका ऐलान किया था कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हम देश भर में एकजुटता के मिशन पर काम करेंगे। इसी कड़ी में ललन सिंह ने lalu yadav से मुलाकात की है। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव नई सरकार के गठन के मौके पर भी पटना में मौजूद नहीं थे। उनके कंधे का फ्रैक्चर है, लिहाजा वह दिल्ली में इस वक्त अपनी बड़ी बेटी मीसा भारती के घर पर आराम कर रहे हैं। यही वजह है कि ललन सिंह सरकार गठन के बाद lalu yadav से मुलाकात करने दिल्ली पहुंचे। ललन सिंह ने lalu yadav से मुलाकात की। इसके बाद ऐलान कर दिया कि नरेंद्र Modi सरकार की विदाई का लक्ष्य तय हो गया है। ललन सिंह ने कहा कि हमने भारतीय जनता पार्टी को हालिया विधानसभा चुनाव में सहयोग किया था, लेकिन बीजेपी ने जेडीयू के खिलाफ धोखाधड़ी अपनाई। अब बारी सीधे मुकाबले की है। ललन सिंह ने कहा है कि बीजेपी को लोकसभा चुनाव 2024 में केवल 40 मौजूदा सीटों पर हरवाना है। भारतीय जनता पार्टी के पास फिलहाल लोकसभा में जितनी सीटें हैं उसमें से अगर 40 सीटों पर हार दिलवा दी गई तो नरेंद्र Modi का मिशन खत्म हो जाएगा। नरेंद्र Modi साल 2024 में देश की सत्ता से बेदखल हो जाएंगे। ललन सिंह ने यह भी ऐलान कर दिया कि वह lalu yadav का आशीर्वाद लेने आए थे। lalu yadav और ललन सिंह के बीच रिश्ते कैसे रहने हैं ये बताने की जरूरत नहीं, लेकिन फिलहाल ललन सिंह कहीं ना कहीं यह मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि इस बार बिहार में महागठबंधन की जो सरकार बनी है वह पहले से ज्यादा मजबूत है। आइए सुनवाते हैं आपको ललन सिंह का पूरा बयान।
लालू जी से आशीर्वाद लिए हैं कि 2024 का चुनाव उखाड़ फेंकना है।
आप लोग जी। जी। नरेंद्र Modi को।
24 24 के चुनाव में इनको 40 सीट पर हराने का लक्ष्य निर्धारित करना है। बस 303 है और 40 सीट पर जहां हरवाए हम लोग और 40 सीट पर हार इनकी होगी बंगाल, बिहार और झारखंड, इसी तीन राज्य से।
जी। जी।